Crew members on today's flight. My name is Anampreet and I'm your
So hey guys, good morning, स्वागत है आप सभी का एक नए ब्लॉग में। सो, जैसे कि दोस्तों आपको टाइटल एंड थंबनेल देख के पता चल गया होगा कि आज की जो हमारी यात्रा होने वाली है वो किस में होने वाली है किस में होने वाली है। एंड आज मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि आज आप सभी की प्यार और सपोर्ट की वजह से मैं फ़्लाइट में यात्रा करने के लिए जा रहा हूँ। जी हाँ, ये मेरी First Flight होने वाली है। इससे पहले मतलब कभी मौका ही नहीं मिला हमें फ़्लाइट में यात्रा करने का। सो फ्लाइट के रिलेटेड आपको बताएंगे। सबसे पहले एयरपोर्ट पहुंच जाते हैं, ठीक है। यहाँ से एयरपोर्ट कम से कम सेवेंटी किलोमीटर की दूरी पर होगा। दोस्तों दो मिनट वेट करने के बाद हमारी आ गई बस, अभी यहाँ पे रुकेगी ये। तो चलिए बाकी चलते हैं,
जम्मू जम्मू रखो रखो चलो।
हम बैठ जाते हैं भाई।
तहसील हीरानगर पौंदी होंदी, तहसील हीरानगर पौंदी होनी है।
क्या एंड ये हमारी बस। तो बाकी ये थी दोस्तों अपनी बस। और अभी मैं आ चुका हूँ सतवारी चौक पे, और यहाँ से जो एयरपोर्ट है वो कम से कम एक डेढ़ किलोमीटर होगा, मैंने पीछे पूछा। सो, भाई अभी मैं जा रहा हूँ, मतलब पैदल ही जा रहा हूँ, थोड़ी दूर है। मैंने अंकल से पूछा, बोल रहे हैं कि थोड़ा ही चलना पड़ेगा। अब मतलब एयरपोर्ट के अंदर जाएंगे, वहाँ पे क्या पता शूट करने देंगे कि नहीं करने देंगे। जैसे रेलवे स्टेशन पे हम शूट करते हैं, रेलवे स्टेशन पे तो इजीली शूट करने देते हैं, लेकिन यहाँ पे अंदर क्या पता शूट करने, मुझे नहीं लगता कि मुझे एयरपोर्ट के अंदर शूट करने दिया जाएगा। अगर करने देंगे तो भाई फिर भी मैं कर लूँ, अगर नहीं करने देंगे तो आपका मतलब भाई पता ही है कैसा है, मतलब मैं चोरी छिपे करूँगा, लेकिन ज़रूर अंदर मैं शूट करूँगा। मैंने वीडियोस में देखा वहाँ पे अंदर शूट नहीं करने देते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जम्मू का जो एरिया वो कैसा है। बाकी एयरपोर्ट का तो भाई मुझे इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, ऑलरेडी मैंने आपको बता के रखा है कि ये मेरी फर्स्ट मतलब ऐसी फ़्लाइट वाली जर्नी रहने वाली है। तो चलिए अब चलते हैं, थोड़ा मतलब आगे आगे चलते हैं। और जम्मू के बारे में बता दूं, जो जम्मू एयरपोर्ट है यो मतलब मैंने आपको ऑलरेडी बताया जम्मू एयरपोर्ट के बारे में, जो कि डोमेस्टिक एयरपोर्ट है। यहाँ से आप सिर्फ अपने देश की जो फ़्लाइटें हैं वही पकड़ सकते हो। जो कश्मीर में है वो हमारा इंटरनेशनली मतलब एयरपोर्ट है, वहाँ से आप इंटरनेशनली पकड़ सकते हो, यानी कि देश से बाहर। तो बाकी देख सकते हो ऐसा कुछ रोड है। एंड ये जो हाईवे है ये अपना आर एस पुरा वाला हाईवे है। और ये जो हाईवे है ना, ये अपना सीधा सियालकोट जाता है। इस रूट पे मैं ऑलरेडी आ चुका हूँ, पहले आया था। अगर आपने यहाँ पर पे बॉर्डर देखना ना, यहाँ पे एक बॉर्डर है सुचीतगढ़ वाला, सुचीगढ़ वाला, तो अगर आपने वो देखना है तो आप भाई लोग कमेंट करके बताओ। दोस्तों ये हमारा जम्मू एयरपोर्ट, ये है एंट्री गेट, सामने दिख रहा होगा आपको। सिर्फ पाँच मिनट के वॉक के बाद, मतलब सतवारी चौक से पाँच मिनट के वॉक के बाद हम पहुँच चुके हैं जम्मू एयरपोर्ट पे। अभी हम अंदर जाएंगे, अंदर शूटिंग अलो है कि नहीं है वो सब मुझे नहीं पता है, लेकिन जो मेरी मतलब फ़्लाइट उड़ने वाली है वो तीन बज के दस मिनट पे उड़ेगी और चालीस मिनट लगेंगे मेरी फ़्लाइट को। तीन बज के पचास मिनट पे हम श्रीनगर एयरपोर्ट पे पहुंच जाएंगे। बाकी आपको पता है जो एयरपोर्ट्स होते हैं इनके भी स्टेशन कोड होते हैं। जो हमारा जम्मू एयरपोर्ट है इसका स्टेशन कोड है आई एक्स जे। मास्क दे देना
एक बार रिंकू भी ना भी सीन होए
भाई। वो जो गेट था ना वो एग्जिट गेट था, मैंने गलती से बोल दिया, उसके लिए सॉरी। मैंने एग्जिट गोल्ड गेट को ही एंट्री गेट बना दिया। बाकी चलिए अब अंदर चलते हैं अपने आई एक्स जे के। बाकी मैं आपको अपना मतलब जिससे यात्रा कर रहा हूँ, मैं यात्रा कर रहा हूँ गो एयर से, और मेरा जेट का जो नाम है वो G eight one nine six, ये मेरे जेट का नेम है। बाकी काफ़ी ज़्यादा मतलब नर्वस हो रहा हूँ कि अंदर भाई वीडियो बनाने देंगे कि नहीं बनाने देंगे। बाकी यात्रा मैं बता दूँ सिर्फ चालीस मिनट की यात्रा होने वाली है, क्योंकि एयर की भाई यात्रा इतनी होती है। बाकी दोस्तों पीछे देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी थी यहाँ पे, आर्मी वाले लगे थे। किस चीज़ का काउंटर है ये भैया, ये किस चीज़ का काउंटर है?
टिकट टिकट कराने के लिए।
टिकट कटवाने के लिए। बाकी दोस्तों अभी टाइम हो रहा है, एक बज रहे हैं और अभी हम आ चुके हैं एयरपोर्ट पे। यहाँ पे लाइन पे लगे हैं। अगर आप आते हो यात्रा करने के लिए तो दो घंटे पहले ही आ जाइए। बाकी ये यहाँ पे एयरलाइंस मतलब अवेलेबल है, एयर इंडिया, इंडिगो है, स्पाइस जेट है, गो एयर है और विस्तारा है। हमारी जो होने वाली है वो गो एयर की होने वाली है। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे फ़्लाइट्स के नाम लिखे गए हैं, कितने टाइम पे कितनी फ़्लाइट उड़ेगी। हमारी पंद्रह दस पे उड़ेगी।
भाई हमारा काउंटर गो एयर का। चलिए अब अंदर चलते हैं यहाँ से। गो एयर का यही है, हाँ गो एयर का यही है भाई, गो एयर का काउंटर। सर मेरा है, हाँ पावर बैंक निकालना है। चेक इन काउंटर ये है भाई हमारा चेक इन काउंटर। ये हमें बोर्डिंग पास, हाँ कश्मीर, ये आपका बोर्डिंग पास है, आपकी सीट सब कुछ, ये सीट दी है, पी एन आर दिया है।
आप किधर जाना है? हाँ। हाँ।
ये देख सकते हो, ये है वेटिंग हॉल जम्मू एयरपोर्ट का। देखिए बाकी अभी मैं यहाँ पे वेट कर रहा हूँ, मतलब अंदर जाना है। मैंने सोचा पहले आपको प्रोसीजर बता देते हैं कि क्या क्या करना है, ठीक है। सबसे पहले जैसे आप एंटर करते हो, जो नई मतलब जो मेरी तरह पहली बार यात्रा करेंगे, सो उनको किन किन बातों का विशेष ध्यान रखना है। सबसे पहले आपका जो लगेज है वो पंद्रह के जी से कम होना चाहिए। अगर पंद्रह के जी से ज़्यादा होता है तो उसके एक्स्ट्रा चार्जेस लगेंगे। और सबसे पहले आपकी एंट्री में चेकिंग होगी, बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी चेकिंग होगी आपकी। उसके बाद जब आप अंदर आओगे तो आपका टिकट चेक किया जाएगा। उसके बाद आपका जो लगेज होगा उस पर टैग लगेगा, ठीक है। जब लगेज पे टैग लगने के बाद आपको अपना काउंटर ढूंढना है, ठीक है। अलग अलग मतलब काउंटर्स अवेलेबल होंगे यहाँ पे, जैसे कि गो एयर्स का हो गया, स्पाइस जेट का हो गया, फिर विस्तारा का हो गया। मेरा तो गो एयर का था तो मैं गो एयर वाले काउंटर पे गया। यहाँ पे लिखा रहता है कि गो एयर वाला कौन सा है, ठीक है। उसके बाद आपको जब गो एयर वाले काउंटर पे जाना है, उसके बाद आपको अपना बैग उनको दे देना है। सो, जब मतलब वो बैग ले लेंगे, बैग का वेट करेंगे, उसके बाद आपको ऐसा मतलब बोर्डिंग पास मिलेगा। अगर आप बोर्डिंग पास ऑनलाइन निकलवाते हो तो ठीक है, अदरवाइज़ आपको जहाँ पे जब आप बैग मतलब उनको दोगे तो वहाँ से आपको बोर्डिंग पास मिल जाएगा। उसके बाद अब मुझे ये मेरा बैग श्रीनगर जब हम पहुँचेंगे फ़्लाइट उसके बाद मिलेगी। आपकी लास्ट बार चेकिंग होगी यहाँ पे। बाकी बोर्डिंग जो पास है हमारा पीछे स्कैन हो गया। फ़ोन भी रखना है।
हाँ यार रखो, जैकेट बेल्ट मोबाइल फोन।
सो, दोस्तों यहाँ पे हमारा फाइनली जो चेक इन है वो हो चुका है। अभी हम पूरी तरह से फ्री हो चुके हैं और हमें फ़्लाइट देखने को मिल चुकी है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए ये देखिए यहाँ से उड़ेगी हमारी फ़्लाइट। बाकी वो देखिए आपको एयरप्लेन दिख रहा होगा, वो देखिए थोड़ा सा दिख रहा है। बाकी यहाँ पे चल रहे हैं। बाकी अभी दो बज चुके हैं, एक घंटा और दस मिनट है। और अगर आप भी भाई फ़्लाइट यात्रा करते हो तो मैं आपको बोलूँगा कि दो घंटे पहले आ जाओ, क्योंकि यार security check in, bag check in, boarding pass बहुत टाइम लगता है। इन सब मतलब ये सब मतलब प्रोसीजर होने प्रोसेस प्रोसेसिंग होने में बहुत टाइम लगता है। एंड अभी मैंने मतलब सब कुछ करवा लिया एंड बैठ चुका हूँ। अब हमारा जो फ़्लाइट है वो एक बज के सॉरी तीन बज के दस मिनट पे है। बैक हो रहा है, ये दृश्य मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ, जहाज़ मतलब कि बैक हो रहा है। देखिए इसको गाड़ी बैक कर रही है, वो देखिए।
विस्तारा को। वाह क्या खतरनाक व्यू लग रहा है यार, फर्स्ट टाइम इतना बड़ा जहाज़ देख रहा हूँ मैं, बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट हो रही है मुझे। जा रहा हूँ भाई ऊपर, यहाँ से चलते हैं ऊपर, ऊपर का सीन दिखाते हैं आपको। यहाँ से आप शॉपिंग वगैरह हर चीज़ कर सकते हो, मुझे ऐसा लग रहा है। यहाँ पे मॉल्स बने होंगे शॉपिंग के लिए। ऊपर का नज़ारा दिखाएंगे अब आपको, यहाँ पे कैसे वेट करते हैं। ये देखिए क्या मतलब खूबसूरत यहाँ पे राजे क्या है यार, घोड़े वाले लगाए गए हैं। अरे देखिए सारे यात्री वेट कर रहे हैं यहाँ पे, कितने सारे यात्री हैं देखिए। यहाँ पे आप प्रतीक्षा कर सकते हो अपनी अपनी फ़्लाइट्स की। बाकी यहाँ पे कब टाइम हो जाएगा आपको पता नहीं चलेगा। मतलब मैं ऐसे उधर से ऊपर तक आया और मेरे बीस पच्चीस मिनट ऐसे ही पास हो गए, टाइम पास हो रहा है यहाँ पे बहुत। देखिए सो भाई अभी टाइम हो रहा है, कितना हो रहा होगा, दो तीस हो रहे होंगे है ना, दो बीस हो रहे हैं अभी।
हाँ, दो बीस।
और तीन दस पे हमारी भाई फ़्लाइट है। पहले तो टाइम ऐसे निकल रहा था लेकिन अभी टाइम ही नहीं हो रहा है ना। ये अपने दोस्त हैं, ये भी कश्मीर जा रहे हैं। आप मतलब कश्मीर से ही हैं, ये देहरादून गए थे है ना घूमने।
बिल्कुल हाँ, मेरा नाम मुनीर है।
क्या नाम है आपका? अच्छा अच्छा, ये यूट्यूब पे डालूंगा मैं ब्लॉग।
ठीक है ठीक है।
हाँ तो ये भी मतलब जा रहे हैं, ये गए थे देहरादून में, कहाँ कहाँ घूमे?
देहरादून में हम घूमे I M A, मसूरी और प्रेमनगर, बस यही कुछ जगह हमने ज़्यादातर घूमी, बाकी जगह भी गए।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा अच्छा, मतलब टाइम पास हो रहा है यहाँ पे।
बिल्कुल बहुत।
भाई वो लगी है स्पाइस जेट वालों की फ़्लाइट और इसके पीछे लगी है हमारी फ़्लाइट। और अभी मतलब हम सिक्योरिटी चेक इन के लिए जा रहे हैं और हमारा फाइनल, हाँ हाँ हमारा फाइनल बोर्डिंग होगा अभी, उसके बाद हम फ़्लाइट में बैठ जाएंगे।
बोर्डिंग के लिए।
तो मतलब हमारा पहले गेट नंबर तीन बोला उन्होंने, अब चार कर दिया, वो उधर तीन पे स्पाइस जेट वालों को कर दिया। मतलब ऐसा हो सकता है, आप घबराना मत, अगर आप भी मतलब यात्रा कर रहे हो तो आपके साथ भी ऐसा हो सकता है कि आपका भी गेट नंबर चेंज कर दिया जाए। बाकी कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैं ऐसे ट्रैवल कर रहा हूँ, आप मेरे साथ डिजिटली ट्रैवल कीजिए, ठीक है। हाँ जी, हाँ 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 यूट्यूब।
यूट्यूब चैनल।
आप साउथ इंडिया से हो?
हाँ
हाँ, कहाँ से हो?
केरल में,
केरल में। केरल में कहाँ से?
केरला कैलिकट।
हाँ
कैलिकट।
चटा सुगवानु, चटा सुगवानु।
हाँ हाँ सुगम।
आई मैं गया था वहाँ, I travel I travelled in Kerala.
Kerala.
हाँ हाँ, वो आ गई हमारी फ्लाइट, ये देखिए, ये नहीं है, हाँ ये ये गोएर गोएर की है ना, ये आ गई भाई।
हाँ विच हाँ वो है। हाँ
देखिए मैं आपको ट्रेन नहीं दिखाता था, अब आपको जहाज़ दिखा रहा हूँ भाई मैं। देखिए अब ये वहाँ पे लगेगी उस साइड।
संख्या एस टी आठ नौ छः तीन से श्रीनगर तक की यात्रा कर रहे हैं। आप सभी से अंतिम निवेदन है कि आप द्वार क्रमांक तीन से विमान की ओर तुरंत प्रस्थान करें।
हाँ हाँ यही है। जी दोस्तों अभी जा रहे हैं हम बोर्ड करने के लिए हमारे जेट में। ये देखिए, ये हमारा एरोप्लेन। जी दोस्तों ये देखिए हम अंदर आ चुके हैं और ये हमारी एयरप्लेन का इंटीरियर थ्री बाई थ्री का है। हम्म कहाँ पे है?
आप पीछे आ गए, आपका आगे है, आगे से छह नंबर पे।
लेकिन ये जैसे ये लिखा है, नहीं बताया मेरे को।
बताया नहीं आपको किसी ने आगे से? कैसे जाएंगे आप इतनी दूरी तय करके? इधर से आप नंबर देखते जाइए, इधर तीस तीस ऐसे ही आगे छह नंबर लिखा होगा, उस पर यही वाला सीट होगा।
हम्म सो भाई ये हमारी एयरप्लेन का इंटीरियर थ्री बाई थ्री का सीटिंग अरेंजमेंट मिलेगा आपको। एंड यहाँ पे देखिए स्पेस काफ़ी कम है, ट्रेन में ज़्यादा स्पेस स्पेस मिलती है, यहाँ पे इतनी ज़्यादा नहीं है। बाकी यहाँ सामने आपको एक ट्रे मिलेगी, ये देखिए यहाँ पे मैगजीन सॉकेट, यहाँ पे क्या डाला है इन्होंने, ये देखिए पूरी मतलब प्रिकॉशंस डाली हैं, कैसे कैसे आपको बैठना है कैसे नहीं करना है, सब मतलब यहाँ पे लिखा रखा है। बाकी इसको डाल देते हैं अंदर और बंद कर देते हैं इसको। बस यही है हमारा फ्लाइट का इंटीरियर। एंड बाहर देख लो, थोड़ी सी विंडो दिख रही है आपको।
Requesting all ground personnel to deplane. Thank you. का अवैध यातायात, व्यापार एवं दुरुपयोग भारतीय कानून के तहत दंडनीय अपराध है।
मेरे साथ आपकी सेवा में शालिनी, अपर्णा और मुस्कान है। आपका हित महत्वपूर्ण है, इसलिए प्रत्येक उड़ान से पहले विमान सैनिटाइज किया जाता है। अपने और अपने सह यात्रियों की सुरक्षा के लिए आपसे निवेदन है कि उड़ान के दौरान अपना फेस मास्क हर समय पहने रखें। Crew members on today's flight. My name is Anampreet and I'm your in-flight manager. Looking after today are Shalini, Aparna and Muskan. At GoFirst, your health and well-being is our priority, and we would like to inform you that all the aircraft are sanitized prior to every departure. And for your co-passengers by wearing your face mask throughout the flight. We wish you all a very pleasant flight and thank you for choosing to fly with GoFirst. Crew at your positions for demonstration, short taxi.
और पेटी खोलने के लिए फ्लैप उठाइए और दोनों सिरों को अलग कर दीजिए। का प्रवाह बंद होने पर और निष्क्रमण के दौरान फर्श पे लगी प्रतिदीप्तिशील पट्टियां आपको निकटतम द्वार तक पहुंचने में मदद करेंगी। हम आपसे अनुरोध करते हैं कि सीट पॉकेट में रखे निर्देश पत्र को ध्यान से पढ़ें।
और कर लो zoom zoom out out out, यही नहीं कर रहे हो, इन कर रहे हो। हाँ करो करो, बादलों में आ गए। विंडो के पास लेके जाओ ना, थोड़ा रोटेट करो। हाँ जैसे जैसे ऊपर जा रहा है सिर चक्कर आ रहा है। हाँ? सो, भाई हमारी ट्रे सॉरी हमारी जो फ़्लाइट है वो Take off कर चुकी है सक्सेसफुली, और फोर्टी मिनट की Flight journey होने वाली है, जो कि मतलब क्या ही मतलब वीडियो बनाए फ़्लाइट में, बहुत सारे जो <clears throat> यात्री जब वो डिस्टर्ब होंगे। सही बात है। जूम करना माउंटेन, हाँ क्लिक करो उस पर, जब ब्लर हो जाएंगे ना क्लिक करो।
कुर्सी सीधी रखें।
Gentlemen, welcome to Srinagar. The outside temperature is five degrees Celsius. We hope that you had a comfortable flight, and on behalf of Captain P K Sharma and
वाह भाई देखो यहाँ तो बर्फबारी हो गई है और यहाँ का टेम्परेचर है फाइव डिग्री सेल्सियस। वाह भाई एक्चुअली हमारी जो यात्रा है वो मतलब श्रीनगर में पहुंच चुके हैं हम, और यहाँ से अभी हम अपना सामान कलेक्ट करेंगे जो हमने वहाँ पे दिया था जम्मू एयरपोर्ट पे। तो बेल्ट नंबर दो पे बोला हमें, तो हम वेट कर रहे हैं यहाँ पे। व्यू देखो भाई, बहुत ही ज़्यादा ठंडी है इधर एंड हमारा सामान आएगा इधर यहाँ पे।
अच्छा अच्छा अच्छा,
हाँ अभी क्योंकि शाम हो गई ना, तो क्या घूमना है यार अभी।
ठीक है। हाँ वो तो है, कल से घूम लेना।
हाँ अच्छा बाय।
मिलते हैं
हाँ हाँ ठीक। ये देखिए दोस्तों बर्फ़, और ये है देखिए श्रीनगर एयरपोर्ट के बाहर का व्यू देखिए, अंतर्राष्ट्रीय, ये अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है भाई, क्योंकि यहाँ से इंटरनेशनली फ़्लाइट्स जाती हैं। बाकी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ठंड हो चुकी है, फाइव डिग्री सेल्सियस यहाँ का तापमान है, बहुत ही ज़्यादा ठंडी लग रही है। एंड देखो भाई बर्फ़ पे चल रहा हूँ मैं, देखिए। एंड यहाँ पे भी बर्फ़ ही बर्फ़ है देखिए। एंड यह हमारा एयरपोर्ट श्रीनगर, काफ़ी बढ़िया व्यू है यहाँ का देखिए। यहाँ से आप टैक्सी वगैरह ले सकते हो। तो हमारे देश का तिरंगा, वाह। तो देखिए क्या बर्फ़बारी हुई है एंड मैं बर्फ़ में चल रहा हूँ। मेरे शूज़ मतलब नहीं है प्रोटेक्शन वाले, लेकिन फिर भी मैं बर्फ़ में चल रहा हूँ, मेरे को मज़ा आ रहा है चलने में। एंड देखिए अभी बाहर को जा रहा हूँ मैं, मतलब यहाँ से बोल रहे हैं कि पाँच छः सौ किलोमीटर आगे जाओ और आपको गाड़ी मिल जाएगी। बाकी काफ़ी मतलब फील हो रहा है यार। कहीं कितनी दूर है यहाँ से? हाँ
थोड़ा ही
तो भाई ये मैं पता नहीं कहाँ कहाँ पहुँचा हूँ अभी। ये कौन सी जगह है ये?
ये समझो कि एयरपोर्ट ही है। आपको जाना कहाँ है?
मेरे को कश्मीर जाना है, मिल जाएगी बस गाड़ी मैटाडोर?
हाँ, जाना कहाँ है आपको?
मेरे को डल, डल लेक देख, देखने के लिए जाना है,
मतलब फिर होटल कहाँ आपका?
फिर देखेंगे कहीं रात का बंदोबस्त हो जाएगा रुकने के लिए।
घर कहाँ पड़ता है दिल्ली का?
नहीं नहीं जम्मू में,
तो जम्मू को अच्छा, कौन सी जगह का है जम्मू का?
जम्मू में कठुआ।
कठुआ का।
हाँ हाँ देखिए भाई कितना ब्यूटीफुल मौसम है यहाँ पे। अभी आपको दिखाएंगे डल लेक, यहाँ पे जम गई होगी डल लेक।
जमी थी लेकिन अब थोड़ा सा टेम्परेचर हो गया ना अब।
हाँ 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 यहाँ पे मैंने पास में एक होटल में रूम लिया है। बाकी क्या रूम का प्राइस पड़ा हर एक चीज़ आपके साथ शेयर करेंगे एंड कल आपको घुमाएंगे पूरा, मतलब आसपास की जो प्लेसेस हैं, ठीक है। तो अभी एक्चुअली मैं इस रेस्टोरेंट में रुका हूँ जस्ट, एंड लाइट गई हुई है। कब आएगी भैया लाइट यहाँ पे?
ऐसा ही है भैया, कभी भी चली जाती है, कभी भी आती है। हम भी तुम्हारी तरह ही हैं, हम भी टूरिस्ट ही हैं आपकी तरह।
हाँ बर्फ़ की। हाँ अच्छा, आप भी कहाँ से हो आप?
दिल्ली
अच्छा दिल्ली से हो।
पैदल ही ना बोतल भेज भी आपकी मर्जी है।
हाँ ठीक है ठीक।
एक घूंट से ज़्यादा पानी पिया नहीं जाता, इतना ठंडा होता है, एक घूंट से ज़्यादा पिया नहीं जाता पानी।
हाँ हाँ सो ये लिए भाई हमने बिरयानी यहाँ पे, और अभी आपको सुबह डल लेक वगैरह हर एक चीज़ दिखाएंगे यार, बट काफ़ी ज़्यादा ठंड है इधर।
बढ़िया बिरयानी। बाकी यहाँ पे मोमोज मिल रहे थे और पता नहीं क्या आटर पटर मिला है, लेकिन हमने बिरयानी ही खाई। तो खा लेते हैं बिरयानी, उसके बाद लाइट आ जाएगी एंड आपको होटल दिखा देंगे कि हमने कहाँ पे लिया। बाकी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा ठंड हो चुकी है यहाँ पे और अभी मैं जा रहा हूँ अपने रूम पे, लेकिन मेरे को भूल ही गया कि मैंने रूम कहाँ लिया था। देखो कितना सुनसान रास्ता है। एंड क्या आपको पता है यहाँ पे हेलीकॉप्टर घूमता है भाई ऑपरेशन के लिए। अभी घूम रहा था थोड़ी देर। बाकी चाय पी रहा हूँ। अभी आपको होटल तो दिखा नहीं सकता क्योंकि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अंधेरा ही अंधेरा हो गया है। Thank God कि मेरा पावर बैंक है जो वो चार्ज है। बाकी इधर बर्फ़ ही बर्फ़ है, देखो ये देखो इधर बर्फ़ ही बर्फ़ पड़ी हुई है पूरी। और अभी आपको बाहर दिखाएंगे, उसके बाद ये ब्लॉग इधर ही एंड करेंगे क्योंकि काफ़ी लंबा ब्लॉग हो चुका है। सो रूम टूर आपको सीधा सुबह करवाएंगे। बाकी देखिए ये है होटल, चलते हैं भाई अंदर। बाकी दिख रहा होगा आपको। बाकी दोस्तों रूम टूर मैं आपको सुबह करवाऊंगा, देख लो यहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा होगा आपको। और इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं, ठीक है। मिलेंगे आपको सीधा नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए खुश रहें, सेफ रहें और अपना ध्यान रखें। और ये जर्नी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी रूम का मतलब प्राइस की बात करें तो ये मुझे पड़ा है ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ में पर नाइट के लिए। देख लो भाई कश्मीर में मतलब रूम्स की बहुत ज़्यादा कमी है और टूरिस्ट काफ़ी ज़्यादा है। सो, ये ब्लॉग आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलेंगे आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए खुश रहें, सेफ रहें और अपना ध्यान रखें। Bye bye.